Hi everyone, welcome back to my channel Foodie Path with Jyoti. Wish you a happy new year. May Almighty God bless you all with a lot of happiness. आज मैं आप सभी के लिए भेल की रेसिपी लेकर आई हूँ। भेल पूरी किसे पसंद नहीं, आप सभी ने एक न एक बार तो भेल का टेस्ट लिया ही होगा। भेल भारत में बहुत ही ज़्यादा लोकप्रिय है। भेल की लोकप्रियता इसी से कह सकते हैं कि इस पर एक गाना भी बना है, शायद आप लोगों ने सुना भी होगा, मैं तो bhel puri खा रहा था। आज मैं अपनी फैमिली की फेवरेट bhel puri की रेसिपी लेकर आई हूँ। जनरली bhel puri murmure वेजिटेबल्स और टेंगी tamarind chutney के साथ बनाई जाती है, पर आज मैं bhel puri murmure की जगह lava के साथ बनाऊंगी। lava जिसे kheel भी कहा जाता है, जिसे laja भी कहा जाता है, हमारे यहाँ धान का lava कहा जाता है। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। मैंने इस कप से एक कप lava यानी kheel लिया है। इसे मैंने एक प्लेट में निकाल लिया है। सबसे पहले क्या करना है कि इससे धान के छिलका को निकाल लेना है। चूँकि यह धान को फ्राई करके बनता है तो कहीं-कहीं यह छिलका लगा रह जाता है। आपको मैं नज़दीक से धान के छिलका को दिखाती हूँ। देखिए, इसी को निकाल लेना है। तो मैंने इसे अच्छे से बीन लिया है। अब इसे मैं 10 मिनट तक लो टू मीडियम हीट पर रोस्ट कर लेती हूँ। कभी-कभी क्या होता है कि जब इन्हें हम बाज़ार से ख़रीद कर लाते हैं तो ये थोड़े सॉफ्ट रहते हैं, तो इन्हें क्रिस्पी करना बहुत ज़रूरी है। 10 मिनट के बाद आप देख सकते हैं कि इनका कलर चेंज हो गया है। पूरी तरह क्रिस्पी होने का साइन यह है कि जब इन्हें हम उंगलियों की सहायता से दबाएंगे तो ये टूट जाएंगे। देख सकते हैं ये पूरी तरह टूट रहे हैं, यानी ये क्रिस्पी हो चुके हैं। अब गैस ऑफ कर देती हूँ और इन्हें कढ़ाई में ऐसे ही रहने देती हूँ। तब तक मैं सब्जियाँ काट लेती हूँ। तो 5 मिनट के बाद मैं मिलती हूँ। 5 मिनट के बाद मैंने lava को एक बाउल में निकाल लिया है। मैंने सब्जियाँ भी काट ली हैं। अब इन्हें साइड में रखकर एक मिक्सिंग बाउल ले लेती हूँ। अब इस मिक्सिंग बाउल में बारी-बारी से सारी कटी हुई सब्जियों को डाल देना है। मैंने सब्जियों में प्याज, हरी मिर्च, टमाटर, उबले हुए आलू और धनिया पत्ते ली हैं। इन्हें एक चम्मच की सहायता से मिक्स कर लेती हूँ। मिक्स करने के बाद इसमें मैं डालूँगी Fried Peanuts, roasted chana, और sev bhujiya. लास्ट में डाल देना है lava को। इन सभी को सब्जियों के साथ अच्छी तरह मिक्स करना है। सामग्रियों की मात्रा आपको जितना bhel बनाना है उसके अकॉर्डिंग ज़्यादा या कम कर सकते हैं। इन सभी को अच्छी तरह मिक्स करने के बाद अब बारी है उन सामग्रियों को ऐड करने की जो इसके टेस्ट को अमेजिंग बना देते हैं। यूँ कहिए कि खाने के बाद वाह कहने को मजबूर कर देते हैं। तो अब मैं डालूँगी इसमें दो बड़े चम्मच इमली की चटनी। अगर आपके पास इमली की चटनी ना हो तो इमली को गर्म पानी में भिगोकर 10 मिनट तक गुड़ या शक्कर के साथ गर्म कर दें, फिर ठंडा करके उसे मिला दें। साथ ही स्वादानुसार नमक, आधा छोटा चम्मच काला नमक, एक छोटा चम्मच Chat Masala, टेस्ट के अकॉर्डिंग रोस्टेड लाल मिर्च पाउडर, आधा छोटा चम्मच रोस्टेड जीरा पाउडर और आधा छोटा चम्मच रोस्टेड धनिया पाउडर। लास्ट में एक बड़ा चम्मच नींबू का रस। अब मैं सारी सामग्रियों को अच्छे से मिक्स कर लेती हूँ। आप murmure के साथ सेम इसी तरीके से bhel बना सकते हैं। मैंने सिर्फ murmure के जगह lava का यूज किया है। मैंने सारी सामग्रियों को अच्छे से मिक्स कर लिया है। इस तरह chatpata bhel तैयार है। अब इसे मैं सर्व कर लेती हूँ। मैंने bhel सर्व कर लिया है। अब यह खाने के लिए तैयार है। नज़दीक से मैं दिखाती हूँ। देख सकते हैं कितना चटपटा दिख रहा है। जब भी कुछ चटपटा खाने का मन करे तो आप मेरी रेसिपी को ट्राई कर सकते हैं। जब भी मैं बाज़ार से lava खरीद कर लाती हूँ तो यह bhel ज़रूर बनाती हूँ, क्योंकि यह bhel मेरी फेमिली की फेवरेट है। अगर रेसिपी अच्छी लगे तो वीडियो के नीचे जाकर लाइक और कमेंट करें। मेरे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। तो चलती हूँ, फिर मिलूँगी नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और जीवन का आनंद लेते रहिए। Thank you and wish you a happy new year.